तुम्हें यह किसने बताया, इस वाक्य की अंग्रेजी जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए इस वाक्य को अंग्रेजी में अनुवाद करते हैं। तो दोस्तों इस वाक्य के अंत में है बताया। तो जब हिंदी वाक्य के अंत में या करके आता है, क्रिया के साथ या करके आता है और उसके बाद न था रहता है न है रहता है, केवल इतना होता है कि बताया, तो ऐसे सेंटेंस pastindefinitesentence का सेंटेंस होता है। और ये सेंटेंस है इंट्रोगेटिव। तो pastindefinite के इंट्रोगेटिव सेंटेंस का जो नियम होता है उस पर ये ट्रांसलेट नहीं होगा, क्योंकि इस सेंटेंस में डब्ल्यू एच वर्ड है किसने, जो कि सब्जेक्ट को ही बता रहा है, तो ये अफर्मेटिव की तरह english में ट्रांसलेट होगा। और सब्जेक्ट के रूप में इसमें लिखेंगे हम किसने की english, किसने या कौन को english में हु कहते हैं, तो पहले हम लिखेंगे हु, उसके बाद हम लिखेंगे वर्ब का सेकेंड फॉर्म। वर्ब है इसमें बताया, बताना को english में टेल कहते हैं, तो टेल का सेकेंड फॉर्म टोल्ड, उसके बाद हम लिखेंगे ऑब्जेक्ट। अब देखिए यहाँ पे जो तुम्हें है ये सब्जेक्ट नहीं, ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो टोल्ड के बाद लिखेंगे तुम्हें की english यू, उसके बाद हम लिखेंगे यह की english this, who told you this, तुम्हें यह किसने बताया कि english who told you this. यदि आप pastindefinite के इंट्रोगेटिव सेंटेंस के नियम से यदि इसे आप english में ट्रांसलेट कर देते हैं, जैसे कि पहले डब्ल्यू एच वर्ड, फिर डिड, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट, तो इस, इस तरह से ये english हो जाएगी who did you tell this. तो ये translation बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो आपको इतना ध्यान देना है कि जब सेंटेंस में कौन या किसने हो और वो सब्जेक्ट को ही बता रहा हो तो वो अफर्मेटिव की तरह english में ट्रांसलेट होता है, भले ही वो इंट्रोगेटिव हो, जैसे कि ये सेंटेंस है। तो ऐसे और भी सेंटेंसेस का english translation वीडियो देखने के लिए इस चैनल की playlist में जाएं और playlist की लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें। Thanks for watching.